आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। बात करेंगे dunki के बारे में कि dunki 190 करोड़ से ज़्यादा ओवरसीज में कमा चुकी है और एक बहुत बड़ी जानकारी सामने आ रही है कि राजकुमार हिरानी ने एक चाइनीज़ कंपनी से बात की है और चाइना में इस फिल्म को रिलीज़ करने की पूरी तैयारी शुरू कर दी गई है। सूत्र ये बताते हैं कि राजकुमार हिरानी को ऐसा लगता है कि जो ये हमारा कंसेप्ट है वो चाइना में अच्छा बिजनेस दे सकता है, चाइना में लोगों को पसंद आ सकता है और चाइना में राजू राजू हिरानी की पीके भी बहुत अच्छा बिजनेस की थी और वो उम्मीद कर रहे हैं कि ये बहुत अच्छा बिजनेस करेगी, यानी कि dunki फिल्म। तो कहा जा रहा है कि Shahrukh Khan की जो dunki फिल्म है वो चाइना में रिलीज़ होगी पाँच हज़ार स्क्रीन्स में। अब आप कहेंगे कि भाई वहाँ तो पचास हज़ार, साठ हज़ार स्क्रीन्स में फिल्म रिलीज होती है, तो ये पाँच हज़ार स्क्रीन्स में क्यों होगी? क्योंकि ये फिल्म दोस्तों हिंदी में रिलीज़ होगी पहले और फिर सबटाइटल्स दिया जाएगा, सबटाइटल्स के साथ रिलीज़ किया जाएगा और रिस्पॉन्स अच्छे होंगे तो फिर इस फिल्म को चाइनीज़ लैंग्वेज में डब भी किया जाएगा। यानी डबिंग की काम भी, डबिंग का काम भी शुरू कर दिया गया है। और डीएमजी एंटरटेनमेंट एक डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी है, वो इस फिल्म को वहाँ डिस्ट्रीब्यूट करेगी और बताया जा रहा है कि मई में ये फिल्म रिलीज़ होगी, यानी इसी साल मई में चाइना में 5000 प्लस स्क्रीन्स में ये फिल्म रिलीज़ होगी। अब 5000 स्क्रीन्स में I think तीन चार हज़ार स्क्रीन्स चाइनीज़ लैंग्वेज में होगी, डब होगी, और एक हज़ार I think मुझे लगता है कि वो हिंदी में ही वहाँ रिलीज़ होगी, क्योंकि वहाँ भी बहुत सारे इंडियन लोग रहते हैं और बहुत सारे लोग ओरिजिनल लैंग्वेज में देखना फिल्में पसंद करते हैं। अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा, अगर शो में ऑक्यूपेंसी दिखी, तो धीरे धीरे शो और स्क्रीन्स इसके बढ़ते जाएंगे और क्या पता पचास हज़ार स्क्रीन्स तक भी पहुंच जाए। तो जानबूझकर लिमिटेड रिलीज़ किया जा रहा है पाँच हज़ार स्क्रीन्स में चाइना में, जो चाइना के बड़े बड़े शहर हैं वहाँ ये फिल्म लगेगी। रिस्पॉन्स के हिसाब से दोस्तों, ऑक्यूपेंसी के हिसाब से शो इसके अलग अलग शहरों में बढ़ते चले जाएंगे। तो उम्मीद करेंगे कि ये फिल्म चाइना में अच्छा बिजनेस करे। तो आप कितना हैप्पी हुए, आपको ये एपिसोड कितना पसंद आया, आप वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। क्या आप भी चाइना में रहते हैं, क्या आप वेट कर रहे हैं कि ये फिल्म आपके देश में रिलीज़ हो, और या फिर अगर आप इंडियन हैं और चाइना में बैठ के ये वीडियो देख रहे हैं तो क्या आप चाहते हैं कि फिल्म चाइना के सिनेमाघरों में भी लगे? क्या आपको लगता है कि dunki China में अच्छा बिजनेस दे सकती है? क्योंकि चाइना में बहुत सारी बॉलीवुड की फिल्में चली है, अंधाधुन भी तीन सौ करोड़ का बिजनेस कर गई है, बजरंगी भाईजान भी तीन सौ करोड़ का बिजनेस कर गई है, दंगल सीक्रेट सीक्रेट सुपरस्टार तो सात सौ करोड़ प्लस का बिजनेस की है। तो हम उम्मीद करेंगे कि जो dunki है वो भी बहुत अच्छा बिजनेस करे चाइना में।